नमस्का वित्रों मैं चुतियन पांडे एक बापुना हासी हुँ आप सब के बीच आज एक नया विश्य लेकर कि आज हम बात करेंगे हिंदी सिक्षण की तो आप देखेंगे कि सीटेट में जब हम सीटेट की परिक्षा की तैयारी करते हैं तो विश्यस का यहां पर विभिन विश्यूं के सिक्षण मिलते हैं जैसे आप बात करेंगे पादर आन्य भासा होगी चाहे वो अमेजी हो अत्वासंस तो उसका शिक्षण मिलेगा यह आपको सामाजी कध्यन का सिक्षण मिलेगा और यह बहुत महात्पूर्ण होता है सीटेट की परिक्षा में क्योंकि जानना होता है कि हें यी हो जाए घड़ित हो जाए आपकी अदर कूई लेंग्वेश हो जाए और गवार्वाडे सामाजी में पढ़ाना कैसे है इसको जानते है तो इसी को क्या कैते हैं इसके इतला हमें यह बताया जाता है कि हमारे कौन से बीदी के साहता से हम पढ़ाएंगे कौन से TLM का यूज हम करेंगे कौन से कोशल की समझते हैं इन सबी कि जब हमें समझ होती तो इसी को हम सिक्षण कहते हैं और किसी भी बिशे को चात्रों की मध्य प्रभावसाले धंग से रस्तूत करने के लिए अवश्चक होता है कि सम्बंधित बिश्य की जो सिक्षण क्रट्रिया है उसको बैता धंग से समझते हो तो आज हम लोग बात करेंगे हिंदी सिक्षण की बात करेंगे टेस्ट है हमारा हमारा संस्थान उत्कृस टेकर्मी निरंतर चात्रों के लिए पीडिया फुपलब्द करा रहा है लोगडाउन के समय में आप को स्टी दे रहा है उस स्टी को आप किसी भी माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं चाहे आप हमारे यूटूब चैनल पर जाकर के उत्कृस फैजाबाद पर चले जाए वहां से भी आप प्राप्त कर सकते हैं अथ्वा के स्टी में आप हमारे संस्थान के फेस्बूग ग्रूप उत्कृस टेकर्मी फैजाबाद अथ्वा हमारे संस्थान के विने सर्व उनकी फेस्बूग ग्रूप बिने मैस के साथ जाकर क्या प् सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा कि जब हम सीटेट को ध्यान में रख करके कोई प्रस्ट पत्र हल करते हैं तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि आपके अंदर सीटेट को ट्रैक करने के लिए तर्क होना चाहिए आपका अपना लॉजिक होना चाहिए आपके पास स्वतंत्र चिंतन सक्की होनी चाहिए आपके पास ब्याख्या की छमता होनी चाहिए और आप situations को उस समय उस question के according रख करके आपको देखना होगा जब तक आप परिस्थितियों के आधार पर प्रस्थित को नहीं हल करेंगे आप seated की परिक्षा को असानी से नहीं crack कर सकते हैं यह बहुत बड़ा रिप्रेंस होता आपका यूपीटेट और सीटेट में कि सीटेट में आपको जो प्रस्थितियों पर आधारित होते हैं और वहां आपको अपने आपको as a teacher रखना होता है आपसे question पूछा जाता है कि एक परिक्षक कि एक अध्यापक के दिश्टे से आपके लिए बहतर क्या होगा यह आपकी सोच क्या है बट मैं बताना चाहूंगा students की आपको पूछा तो जाता है कि आपका विचार क्या है बट उस समय आपको entire whole को लेके चलना होगा आपको संपूर को लेकर के सूचना होगा आपको अपना ऐसा मत रखना होगा कि जो आपके लिए भी सही हो सामने वाले के लिए सही हो किसे third person के लिए सही हो यानि कि सभी के लिए सही हो कहता है कि आपका अपना विचार क्या होगा पर कभी आप अपना विचार क्यों single person को ध्यान में रखकर के individual अपने आपको ध्यान रखकर के उस प्रस्ण का हल नहीं दे सकते हैं आप सोचिए स्वतंद्र चिंतन से सोचिए आप ऐसा सोचिए जो सभी जगों पर अप्लाई हो जाए सभी लोग उसको माने यह आपको ध्यान रखना होगा सीटर के पेपर को हल करते हैं आज हम हिंदी से चड़ी बात करेंगे और सबसे पहले हम लेकर चलते क्वेस्टन नंबर वन ध्यान से पढ़िए क्या कहता है क्वेस्टन नंबर वन आपसे कह रहा है कि आपकी कक्षा में कुछ विद्याथी सड़क को सबक बोलते हैं इसे इसका सबसे संभावित कारण क्या है यानि कि उनके इंदर क्या प्रनांसियेशन फाल्ट है उनके उचारन के शुद्दी है वो सड़क को सबक बोल रहे हैं तो सबसे में फैक्टर क्या हो सकता है जिसकी जिसकी वजह सिरो ऐसा बोलते है तो देखे सबसे पहला बिकल्डियाथी सड़क को ब्लैक। आगा होना और दूसरा उनकी मात्रवाशा का्प्रवाह हो ना हुझने हिंदी ना ओन हम यै। अँस सुनने में समस्या होना हृ। अगर सुनने में समस्या होता तो निस्तिरुप से वह अबालक आपसे बात ही नहीं कर सकता वह सड़क बोलने का प्रयास भी नहीं करता और उसे हिंदी नहीं आती तब भी मैं कह सकता हूं कि वह सड़क बोलने का प्रयास नहीं करता इसका मतलग कि हमारे पास अगर देखा जाय तो वह अलक्ट कार्ण की हो जाती है जैसे हम लोग यह भी देखते हैं कि थोड़ी-थोड़ी दूर पर यानि कि कुछ किलो मीट्र के डिफरेंस पर आगर आप देखेंगे तो जो हमाई भासा है उनमें थोड़ा बहुत चेंज़े देखा जाता है हम बोलते होई भासा है लेक का प्रभाव होना ठीक है देखे कभी कोई किसी केस में यह हो सकता है कि बूला पर वही से बोल ला हो कभी-कभी यह भी हो सकता है कि उसने सुन्ने में समस्या हुई हो बट जब आपको संपूर्ण को साभोमी को लेकर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि यह जो कावेण ह के पीछे उनकी मात्रभासा का प्रभाव है जिसकी वजह से कोई बालक सड़क को सवक कहता है में मित्रों आज हम पहली बार हिंदी सीटेट के पेड़गोजी वाले हिस्से को लेकर आपके बीच में आये हैं प्रिश्रपत को हल करने का प्रयास कर रहे हैं आप लोगों का सह इन में से कौन सा कथान सही मैं ध्यान आपका आर्टिस्ट करना चाहूंगा तो कि हिंदी की क्लास है हिंदी सिचर्णी क्लास है तो यहां बहुत सारी चीजे मैटर करती है इसमें आप देखें कि क्या पूचा बहु भासिक और बहु सांस्कृतिक दोनों सब्दों को पहले म स्टुडेंटे लेम गले तो ध्यान दिए इस बात पर कौन सी चिख्चा चल लोगए कि सरु जय। जात्य क्लास बहु भासिक और साथ घ्याईंटीग हो घक्लास हो जाये भासिक हो कि अपके ख्लास में दिफ्रेंट टाइप के विलिजियन के स्टुद्ध हैं कोई हंदू धर्म को मानने वाला है कोई अबू देखेंगे उनके जो कल्चर और लिबिंग आप स्टाइल है वो क्या होगा डिफ्रेंट होगा लेकिन आपकी क्लास में वो सभी बच्च्छे समाइ में मिनने में उसके कौन सा कठाहला सई है यानि की चार भी सविकल दिये गए हैंशायों मेंसे कोई एक सधी है थीक बाकी तीन आपके क्या है गलत है तो पहला पढ़ते हैं कि क्या है कि बालकों की मात्रभासा को प्रियोक में हम बात करते हैं दूसरा है कि बालकों को किवल मानक भासा के प्रियोग के लिए अनु भूती होना चाहिए और दूसरा क्या है कि बालकों की मात भासा की समुचित अस्थान देते हुए मानक भासा के साथ उनका प्रियोग करना चाहिए तो देखिए यदि हम पहले वाले ब है यदि हम समावेसी कख्षा की बात करेंगे तो यह कथन भी इस अंदर में सही है लेकिन बेटा ध्यान दीजिए कि सीटेट में काफी टाइम कुस्टन्स आपको ऐसे मिलते हैं जिसमें आप देखतें कि एक या एक से अधिक भी कलब सही होते हैं लेकिन ऐसे में आपको ध्या कि बाल को क्यों मानक भासा के प्रियोग करने के लिए अलावड होना चाहिए तो यह कथन स्टेटमेंट यह गलत है आप क्लास में किसी एक मानक भासा को क्यों अलावड नहीं कर सकते हैं आपको अन्य लेंग्विस को भी अलावड करना होगा थर्ड की बात करते हैं बाल को दोजा पांच कहती कि हमारे यहां जो है फ्री भाइसा सूत्र चलता है ध्यान दीजीगा क्या चलता है जाता है फ्राइल लैंग्वेज फारबॉला चलता है शही हम क्या करें कि बालकों की जो मात्र भासा है उनको समझीता स्थान दे और जो मानक भासा है उसके साथ उसका परिचे करा इंटुड़क्शन करां मानक भासा का मतलब कि क्लास की अपनी वैलिज्जिज लेंगिस होती है उसको उस छेत प्लॉकर जोड़ेंगे तो यह वीकल समझ रहोंगे और आप लोग हमें बताएंगे अभी comment के माध्यान से चलिए question number 3 को लेते हैं question number 3 कह रहा है कि एक से अधिक भासाओं का अप्रयोग simple सी language है simple सी बात है आप इसको समझे कि एक class में जब एक से अधिक language आ जाती है एक से अधिक language का use किया जाता है तो उसका benefit होता है या उसका demerit होता है कैसा प्रभाव पढ़ता है इस संदर में आपसे क्वेस्टर पूछ रहा है तो पहला देखिए बच्चों को किसी भी भासा में निपूर प्राप्त नहीं होने देता है इसका मतलब यह कह रहा है कि एक class में जो एक से अधिक language का use किया जाता है इसके प् प्राप्त से समने दोने का संकेत है और चौथा है भासा सीखने में बाधाख है तो दिखे एक वापस हम क्वेस्टन के तरफ चलते हैं हमारा क्वेस्टन क्या है कि एक से अधिक भासा का प्रियोग किया जता है तो कौन-कौन से chances हो हमारे बीच में create करता है तो अगर इस सद आपकी language learning process जो है वो slow हो सकती because आपको कही सारे language पर आपको concentrate करना होगा but not perfect answer यह नहीं पॉसिबल है कि यही अभी आपका पूरा answer हो संग्यानात्मक वो उससे संब्रेध होने का संकेत करता है और डि है कि भासा सीखने में बाधक है देखिए अगर हम एक से अधिक भासा का प्योग करते हैं तो यह भासा सीखने में कता ही बाधक नहीं है इसका वाला बिकल्प नहीं हो सकता है अब हम बात करते हैं बिकल्प तीन और बिकल्प चार की जिसमें बिकल्प तीन को हमने अभी होल्ड किया था और बिकल्प चार के संदर में बात करते हैं देखिए बिकल्प सी वाला जो है वो कहता है कि संग्यानात्मक उसे सम्रिध होने का संकेत बिल्कुल नो डाउड कि यदि एक बालक जो है एक से अधिक language का यूज़ करता है तो निश्टित रूप से वो क्या है वो संग्यानात्मक उसे सम्रिध है आप ही देखते हैं कि आपकी क्लास में जब कोई ऐसा स्टुडेंट होता है जो कई साई language का यूज़ करता है तो हम उसको क्या करते हैं उसको कौतु हल वाली द्रिष्टी से देखते हैं कि भई इसको कई साई language आती है इसका मतलब कि जब हमारे अंदर संग्यानात्मक रूप से हम समर्द होते हैं हमाई संग्यानात्मक छमता सुद्रड होती है तब ही हम एक सदिक language का यूज़ कर सकते हैं तो क्रिश्टन नमबर थर्ड का थर्ड वाला option सही हो जाएगा अब हम क्रिश्टन नमबर 4 की बात करते हैं क्रिश्टन नमबर 4 कह रहा है कि मैं अपनी कक्षा में बहुभासिक्ता को महातो देती हैं इसलिए मैं यानि कि कोई फीनेल टीचर है और वो एक इस पकार की चीज कर सकता को महातो देती हैं यानि कि ज़र हम class teaching करते हैं तो बहुत साई language पर ध्यान देते हैं तो मैं क्या कर रहे हूं पहला है कि भीन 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 भासाओं की पुष्टकों को आदर कर रहे हूं यह नहीं possible है कि एक class में भीन भीन language की books यूज़ की जाए आप समझ ये कि oval group से मौखिक रूप से इसका प्रियूप किया जा सकता है बन लिखित रूप से different language यूज़ नहीं की जा सकती है एक classroom में दूसरा देखिए बच्चों की कई भासाओं की कविताओं का गान कर रहती हूं तीसा है स्यामपट पर हिंदी भासा के शब्दों के अर्थ को दो भासाओं में आवश लिखती हूं और चोथा है सभी बच्चों को अपनी मात भासा में कहने सुनने की आजा दिदे तो दिहान दीजिए कि आम B वाला विकल भी कह सकते हैं कि बच्चों को कई भासाओं की अर्थ को दो भासाओं में लिखती है जैसे हम शब्द और अर्थ लिखते हैं माले यह हिंदी का शब्द है उसका आपने कई भासाओं में टांसलेट कर दिया यह भी पॉस्टिबल है पर फिर कंडिशन यहीं बन जाती है कि कभी-कभी होता है सिर्ट में कि more than one answers आपके सही ह होते हैं बड़ वहां आपको देखना होता है कि कौन सब्सक्राइब होगा तो बिकल्ब चार की बात करते हैं बिकल्ब चार क्या कह रहा है कि सभी बक्चू को अपनी मात रहासा में कहने सुनने की आजादी देती है यह आप ऐसा करते हैं तो इसकर आप more effective teaching कर रहे हैं और आ यह question number 5 की बात करते है question number 5 करते है कि बहु भासिक्ता में बाधा क्या है यानि कि barrier का कौन करता है बहु भासिकता में यहां बहुत साइब भाशा वहां को प्रतिनका रात्मक रहे हैं यह आप जो आपके बिजनल लैंग्रिज है उसके अगेंस आप thinking लगते हैं तो यह बहु पॉसिबल है कि ये बादा खो सकती है अगले विकल्प पे चर्चा करते हैं अगला बिकल्प के चात्रों की अन्य भाशाओं के प्रति आरुची यानि कि आपके स्टुडेंट से को और वो के वागवल एक लैंग्वज में इंट्रेस्ट लेते हैं बाकि अन्य लैंग्वज मे उनको इस सीच के लिए प्रिपनित कर देता हूं कि आपकी जो अपनी भासा है इसका प्रियोगा आप नहीं कर सकते हैं आपके वल माने भासा का प्रियोग करेंगे तो कहीं न कहीं निश्चे तुरुप से यह भी आपकी जो बहुभासिक कछा है उसमें बाधिक का काम करेंगे अब विकल्ब चार की बात करते हैं विकल्ब चार कहते हैं उप्लोग सभी और यही आपका correct answer हो जाएगा तोकि बाकी तीन को हमने one by one करके पढ़ा है वो निश्चित रुप से बहुभासिक कक्षा में बाधा उत्पन कर रही हैं तो विकल्ब चार कहता है उप्लोग सभी तो आपका सभी जवाब होगा कि यह जो कारग दिये गये हैं यानि कि सिक्षक का छेट्री भासाओं के पर नकारात्म कर रही है निगेटिव ठिंकिंग अगर हम किसी रिजनल लेंग्वेज को लेकर के आते हैं तो वह बाधाक है बहुभासिक कक्षा में यदि हम चारत्र को अन्य भासाओं में बोलने की आनुमती नहीं देते हैं और हम चारत्रों की खुद की अरुची है वह इंट्रेस्ट नहीं ले रहें अदर्ल लेंग्वेज के भी से मे तो निश्चेत रुप से ये सारे कालग जो हैं वो एक बहुभासिक कक्षा के निवार में बाधा का कारी करेंगे ठीक है देखिए है मैं सबस्ट करूँ कि आपको एज़ट इस क्वेस्टन आपको नहीं मिलेंगे सीटर्ट में पर इस भिहाब पे आपको क्वेस्टन मिल ज अगला प्रस्ट है कि बहुभासिक कक्षा में सुद्रन सिक्षण अधियम प्रक्रिया के लिए हमें क्या करना जाए यानि कि एक मजबूत सिक्षण अधियम प्रक्रिया को हम अपना है ऐसे क्लास में जो बहुभासिक हो क्या करना होगा उसके लिए यह हमें प्रस्टन पू की पुस्त के पढ़ानी चाहिए जब नई जो हई के फार है है। कि हम कह सकते हैं कि जो बीकलब हमाई easy or effective होगा वो का C वाला भीकलब कि छात्र को को उनकी मात्रोहसा में बोलने के भी और प्रदान करने चाहिए तो इंट्रेस्ट नहीं लेते हैं उसके पीछे का कारण पूछ रहा है पहला है कि हिंदी सीखने का उपयोग नजर नहीं आता है इसलिए हो अरुची उत्पन्द करते हैं चलिए में भी यह भी हो सकता है दूसरे विकल्प की बात करते हैं कि अध्यापक उनकी भासा सम्मदे तुटियों को सहाज़ता से स्वविकार नहीं कर सकते हैं यह भी नहीं होता क्योंकि हमेशा यह होता है कि टीचर जो अपने बहुत कठिल लगती है तो देखे एक चीज मैं यहां और क्लियर कर दू कि बेटा जब भी आप सीटेट के एक्जाम सुदेंगे सीटेट के प्रेस्ट पर्च को हल करेंगे तो हमेशा ध्यान दीजे कि आप स्टुडेंट में फाल्ट को नहीं मेंसन करते हैं यानि कि आपको यह ध्यान देना है कि जो छात्र है आपका वो किसी प्रेकाश से टुटिकूर्ट नहीं होता है आपको फाल्ट कहां लेना होता है आपको सिस्टम में फाल्ट लेना होता है आपको टीचिंग वे में फाल्ट लेना होता है पहले आपको यहां कमियों को देखना होता है यहां यह देखते हैं कि यह पॉसिबल है कि student जो है जो student है उसके अंदर किसी प्रकार की कोई individual difference उसका हो जिसकी वजह से यह पॉसिबल है कि वह इस प्रकार की रुची नहीं लेता हूँ कि यहाँ आप दियां दिजह आपसे कुछा जाए कि प्रया हें तो दियां कि हूँ देखते हैं कि वह हिंदी तर भाच्चे हैं हिंदी सीखने में अरूची लेते Yogya आप अगले विकल्ब की बात करते हैं यह अगले प्रस्ट की बात करते प्रस्ट करते हैं जो हिंदी गैर हिंदी वाले है जिनको हिंदी जिनकी आपनी भासा नहीं है है जो छेत्रिवासा हिंदी को प्रियोग नहीं करते हैं तो पहला हिंदी posição है अर दूसरा हिंदी सीखने में रविच्ट नहीं लेते हैं crif नहीं भी नहीं है लेकिन वो Hindi शीखने का प्रयास कर रहे हैं लेकिन हो क्या रहा है उनके साथ प्राबलम हो रही है तो देखिये पईला विकरप हिंदी कठिन भासभाशा है काठनाईया हर जग़े हैं पर पटनाईयां कर जगाई है। हम यह नइ Boss कह सकते हैं कि Hindi हिंदी भासी चेत्र के हैं ना इसका मतलब कि उन्हें हिंदी में अरुची भी नहीं है अब तीसरा विकल्प है हिंदी और उनकी मात्र भासा की सरनचना में अंतर है और चौथा कहा है कि हिंदी सिक्षक के विशे का ज्यान नहीं है अगर हिंदी सिक्षक के विशे का ज्यान न सब्सक्राइब तो सी वाल विकल्प आपका सभी हो जाएगा अब हम बढ़ते हैं कि तब नमर नाइन की तब नमा कहता है कि बहुभासी कच्छा सायक है यानि कि ऐसी क्लास जिसमें बहुत साइब आपको इस पर ध्यान देना होगा तो किस्टिन नमर नाइन जो है आपका जहा भासाइब कुल्ट सही है खुषिर नम नाइन की जहां बात की जा रही है तो इसमें कोई संधेही नहीं है कि जब बहुभासी कच्छा होती है बिगल्कुल सही बिकल्प है भी बहुत साही बच्छे बच्चे होंगे उनकी अपनी संस्क्रिटिय हो भाषा होंगी तो निस्चत रूठसे हम उसको जानेंगे और तभी हमाई कख्षा क्या होगी बहुभासी होगी सीज़ार बेकलप कहरा है कि सिक्ष्छन अधिय tuo च्रक्षिया को सुधर बनाने में निस्चत निस्टित रूप से इसको भी करने में बहुआसी कक्षा सायक होती है इसलिए निसकर्स पर हम पहुंचते हैं कि जो डी वाला विकल्प हमारा है वह सही है कि बहुआसी कक्षा निननन विकल्पों को लेकर के हमारी शाहिता करती है अब बात करते हैं क्वेस्टन नमबर 10 की लो स्थान नहीं हो सकता है दूसरा है लोग जीत गाये जा सकते हैं । तीसराuger करें कि केवल लोग जीतों के माधयम से प्रमपर익 मूल्यों के सिख्षा दे जा सकते हैं और चोटा कहता है कि इससे बच्चे संस्क्रित इगत विश्यस्ताओं से परचित होते हैं तो देखिए अगर देखा ज़िए लोग गीत गाया जा सकते हैं तो भाई और भी सारे गीते जिनको गाया जा सकता है कि इसकी वज़ा से हम अपने बभभास से कख्षा में लोग गीतों का प्योग करें या हिंदी सिक्षन जो कख्षा है उसमें लोग गीत का प्योग करें तीसरा है किवल लोग गीतों के माध्यम से पारंप्रिक मुल्यों के सिक्षा दी जा सकती ऐसा नहीं है कि किवल लोग गीतों के माध्यम से पारंप्रिक मुल्यों के सिक्षा दी जा सकती आप देखेंगे कि कभी-कभी अभी नहीं करते हैं वहां से भी बालकों को इस प्रिकार होता है जो यहां पर लिखा गया क्या लिखा गया है संस्कृत होता है और दूसरा आपका क्या होता है दूसरा आपका संस्कृत होता है एक क्रित होती है एक क्रित होता है तो क्रिती जब बात करती संस्कृत का मतलब है कि रहन सान खान पान बेस बूसा जो आपका चली आ रही ह संस्क्रिट गत विश्यस्ताओं को बच्चे संस्क्रिट इसे इसके सहल सकते हैं इसलिए हिंदी सिक्षण में लोग YouTube का प्यूर किया जाना चाहिए ठीक है अब question number 11 की बात करते है क्योंकि प्रयास यह करें कि 15 questions को include किया जाए कम से कम otherwise यह class बहुत लंबी हो जाएगी तो 15 questions को include करेंगे बाकी 15 questions अगले पार्ट में हम discussion करेंगे question number 11 है कि एक बहुत संस्कृतिक प्रिस्टभूमी वाले करक्षा में भासा सीखने के बारे में कौन सा विचार उचित है यानि कि एक ऐसी class है जिसकी प्रिस्टभूमी क्या है कि बहुत संस्कृतिक है यानि कि उसमें संस्कृतियां जो हैं बहुत प्रकार कि बहुत संस्कृति का निर्मार्ण किया जाना तो दूसरा कहा कि यह चैने के लिए व्यकर्डिक नियमों का और अधिकादिक प्रियोग होना चैने चैजिंखर कि वह सा फर्वेस का निर्मार्ण किया जाए है ताकि वह सा अवजन के सहज इस्तिती बन सके और चौथा यानि कि जन्म के साथ उनके इंदर एक ऐसा युक्ति पाई जाती है जो उन्हें ब्याकरण की चीजों को समयने में help करती है ठीक है तो यह डी वाला बिकल्प आपका गलत हो जाएगा आपको ध्यान देना है कि बहुँ भासिक सांस्कृतिक पिस्टभूम वाली कच्छा में भ भासा शीकने के लिए भ्याकरणिक नियमों का और अधिक प्रियोकरना चीए यह नहीं पॉस्टिबल अगर और ज़च्छ कर देंगे और जटिल कर देंगे और ब्याकरणिक नियमों को तब भी प्राव्लम होगी कि बालक जो भासा को नहीं सीख पायेगा अब सी वाला बीक जो आरजन की सहज इस्थिती बन सकेगी उससे बालक भासा को बहुत इसली सीख लेगा तो question number lemon का आपका C वाला विकल्प बिल्कुल सही है अगे बढ़ते है question number 12 को लेते है question number 12 कह रहा है कि सांस्कृतिक परवन के दोरान कक्षा में लोगीत प्रश्थी का आयोजन करने का उदेश किया होता है तो पहला वाला विकल्प आपका कहह रहा है पहला वाला विकल्प है कि बच्चों की सांस्कृतिक जानकारी को बढ़हआए दीना दूसरे है बच्चों की गयन छम्ता का भिकास करना और तीसरे अस्थानिय अनुभohon की परक करना और चलता है बाहरी अनुभohon को कक्षा की अनुभohon से जोड़ना तो अगर चाबर विकलपको को देखेंगे तो बिलकुल असपस्ट हो जाता है कि डी वाला विकलप नहीं हो को बहर निकलना होगा उस इन्वायमेंट में जाना होगा वहां जाकर करके करना होगा तभी वह बहुस्टरह सकता है इसका मतबस किया है गलत I'm looking at the machine के अस्थानिय अनुभों की परक करना अस्थानी अनुभों अब आपका एवाला विकल्ब जो बसता है कि बच्चों की सांस्कृतिक जानकारी को बढ़ाना ये संभव है कि जो आपकी लोगईत प्रस्तुती है उसकी सहाता से छात्रों की सांस्कृतिक जानकारी को बढ़ाया जा सके इसलिए इस प्रस्टन का सही भी कल्प होगा कि बच्चों की सांस्कृतिक जानकाई को बढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं कि सांस्कृतिक पर्व के दोरान लोग गीत काई प्रस्तुति का आयूजन करते हैं चली आप question number 13 को लेते हैं question number 13 आपको कहता है कि दो भासा बोलने वाले बच्चे ना केवल भाषा अन्य भाषाओं पर अच्छा नियंत्र लगते हैं बलकि अन्य सेक्षिक अस्तर पर वे अब इसको सेंटेंस को आपको complete करना है कहा है कि दो भासा बोलने वाले बच्चे ना केवल भाषाओं पर अच्छा नियंत्र लगते हैं बलकि सेक्षिक अस्तर पर वे क्या होते हैं इस प्रेस्ट का आपको जबाब देना है कि ऐसे स्टुडेंट जो दो लेंग्विज का प्रियूप करते हैं उनके अंदर भासा की तो अच्छी पकड़ होती है उसके सासर सेक्षिक अस्तर पर क्या होते हैं पहला है अधिक बुद्धिमान होते हैं दूसरा अधिक परिश् परिश्रमी होना यह भासा का ज्यान होना वह आपके परिश्रमी होने को उदाहर नहीं है क्योंकि आप देखेंगे जो लोग नहीं परिश्रमी होते हैं उनके अंदर भी लेंग्विज को हम इन्वार्मेंट से ब्रहड करते हैं तो जिस भी वातावर्ण में हम रहते हैं तो हब परिश्रमी होगा अब तीसरे विकल्ब की बात करते हैं कि अधिक अंक प्राप्त करते हैं भासा का ग्यान आपको अधिक अंक प्राप्त करा देगा यह नहीं संबब होता है ठीक है अब चौते विकल्ब की बात करते हैं अधिक रचनात्मक होते हैं बिलकुल यह आपक कि प्रात्मीक अस्तरपव बहु भासिक प्रिस्ट भूपवी कि उबहु और पीडा сторон के प्राप्षा बहु चाह यई याय बहु चांस्क्रिक में क्या लाएdon आहिसे हैं और देनी सबस्राइब आए वहकि Pरिस्ट्ण भासा आजित करते हैं अब इसके विकल्प को चार दिए गए हैं पहला है लच्छ भासा की अपनी भासा से तुलना करते हैं लच्छ भासा को समझे किसको करते हैं लच्छ भासा का अंतलर है कि एक ऐसी भासा जिसको सीखने का आपने लच्छ रखा है उसको क्या करने लच्छ उसे इमों का हैं जिस वीकलफ के दीवेखक, अभयास करने लगते हुएं, आगला वीकलफ है, कि उसे इसे पहस्ताइ और चौता है ब्याकरडी नियमों का सुधता से परक्ते हैं तो ध्यान दीजिए क्या कहता है कि प्रात्मिक अस्थप बहुत सांस्कृतिक प्रिष्ट भूमी वाली कक्षा में बच्चे लच्छ भासा के परवेस्ट में भासा अर्जित करते हुए यानि कि दो कंडिशन से दो बहुत सांस्कृतिक प्रिष्ट भूमी से आप आये हैं और ऐसे में जो आप लच्छ भासा को सीखते हैं तो धीमे धीमे करके आप भासा की जो रस्टनात्मक्ता है उसके प्रियोग हैं उनका अभ्यास करने लगते हैं यानि कि कुर्ष्टन ओर फोटेन का बी वाल अब्रि है कि बच्चे शांस्कृतिक प्रिष्ट भूमी वाली भासाई गर्ष्टाओं में बहुत सांस्कृतिक प्रिष्टभूमी वाली कि आवस्च्छ हैं। फिर यहां आप ध्यान देजिए किस परकार क्लास कही जा रही है क्लास की जा रही है बहुत सांस्कृतिक प्रिश्टमून वाली और भासाइक अक्षा में भासा सिचंड के लिए आवस्चिक बिंदु की बात कर रहा है तो अगर यहां चर्चा किजा तो सबसे पहला है कि परस्पर बाचीत के लिए अनेक आउसरों का निर्मार करना दूसरा है बिद्यारतियों की सवाण वालेखन को ओशनों के अधिक़ादिक अवशर देना बिकास के और तीजुआ है बिद्यारतियों को भासन वालेखन के अध स्रणवा लेखन को मात दिया गया है इसमें भासनवा लेखन को मात दिया गया है और इसमें क्या है कि विवेन तक्तों को मात देना है तो स्रणवा लेखन को सुनने वा लिखने को भासनवा लेखन को यानि कि विद्यार्तियों को भासनवा लेखन के अधिकादी का उसर देना कि आप क्या किजिए कि परस्पर बातचीत के लिए अनेक आउसरों का निर्मार कीजिए क्यों क्यों कि बहुत सांस्कृतिक प्रिस्ट भूमी है सबकी अपनी क्या है कल्चेवल बैक्ग्राउंड सबका अलग अलग है और कख्छा कैसी है बहुत भासी कख्छा है तो जब सबक क्ल्चेवल बैक्ग्राउंड अलग-अलग है तो अपनी भाशा अलग- अलग होगी उस अपनी भासामें का बातचीत करने हैं की आउसर आओ। इसलिए सही भीकल्ब क्या हो जागा कि ए वाला भीकल्ब आपका सही है कि परस्पर बातचीत करने के लिए आउसमों का निर्माड करना चाहिए यह आज की हमारी 15 कृष्टिन थे हिंदी सिक्षण के अंतरगत हमारा प्रयास था हमारा यह प्रयास आपको कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताइएगा लेकिन फिर हम कहते हैं कि यह पीडियास आप हमें कई माध्यमों से प्राप्ट कर सकते हैं जैसे आप हमारे संस्थान के अफिस्यल वाट्सप एकाउंट पर चौहता पांस ओठासी चौबिस एक सुटेश पर कॉल करके या आप वाट्सप से जूड़ करके पीडिया प्राप्ट कर सकते हैं इसके अतिक्त आप हमारे संस्थान के फेजबुक एकाउंट उत्कृस्ट एकडमी फेज़ाबाद पर सकते इससके सकते हैं अफोई की स्तित 83 में हमारी घृप है या पांडे मैस वहां से जूड़ करके भी आप पीडियाप कर applies आपके लिए हम्स थैगे हम कारत हैं आपके लिए कहते हैं हमारे जो विद्यार्ती हैं उनके मैसेज आते हैं हमें फीड़ ऐकाता है उस आधार पर हम कह रहे हैं और यह हम प्रयास कर रहे हैं कि लॉपडाउन की इस्तिति में जो सामाने सीच्छान अधियम प्रक्टेय नहीं चल पार इस उज्वल भविश्य की कामना के साथ आज की क्लास को समाप्त करते हैं आप सब अपना फेड़ जरूर दीजेगा और हाँ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको कर लिजे लाइक कीजेगा और अन लोगों को भी हमारी मुहिम के भी समय जरूर सुचित करें